ठीक है, अब मैं थोड़ा सा जो दूसरा वाला पार्ट बोला था कि हम लोग थोड़ा सा एडिटिंग करते हैं उसके अंदर, वो वाला लोड करते हैं। ठीक है, तो चलिए न्यू शीट पर मैं चला जाता हूँ। न्यू शीट पे जाने के बाद मैं data पे जाता हूँ। Data पे get external data from file, और यहाँ पर मैं फ्रॉम टेक्स्ट और सीएसवी पे मैं क्लिक करता हूँ। और अगेन मैं मेरी फाइल कहाँ पर सेव है, तो डेस्कटॉप पे है, तो डेस्कटॉप पे जाना है। डेस्कटॉप पे जाने के बाद मुझे उस फाइल को सर्च मारना है power query, और मैंने इंपोर्ट करना है। तो जैसे इंपोर्ट के लिए देखो अभी आ गया। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, जैसा मैंने पहले बोला था कि अब हम ट्रांसफॉर्म Data पे क्लिक करेंगे। क्यों करते हैं ट्रांसफॉर्म पे? कुछ एडिटिंग करना है। हर बार Data आपके हिसाब से नहीं आता, Data में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, आपको बहुत सारी चीजें चेंज करनी होती हैं, तो आपको करना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पर देख लीजिए कि एक सीरियल नंबर है, फिर ये डेट है, फिर दूसरा यहाँ पर एक कैटेगरी है कोई प्रोडक्ट की, ठीक है, फिर वहां पे रीजन में क्या है, और यहाँ पर एक तरीके से अमाउंट है। तो ये पूरा Data आ गया है आपके। आप समझ लीजिए कि हमारी कंपनी का पॉलिसी है, रूल है कि जो आपका जो अमाउंट है ना, ये डॉलर्स में रहेगा। ठीक है, तो आपने क्या करना है, ऊपर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये पूरे के पूरे दस लाख रिकॉर्ड सेलेक्ट हो गए। होने के बाद देखिए जरा होम पे क्या दिखा रहा है, तो होम पे कुछ ऑप्शंस यहाँ पर दिखाए जा रहे हैं। ठीक है, चलिए थोड़ा ट्रांसफॉर्म पे क्लिक कर लेते हैं। ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करते हैं तो देखिए ट्रांसफॉर्म में इतने बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर लेकर आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए कुछ नंबर एंड Column से रिलेटेड है, कुछ उसके टेक्स्ट के फॉर्मेट से रिलेटेड है यहाँ वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। फिर ऐड Column से रिलेटेड ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसमें कुछ कॉलम्स वगैरह ऐड करना है या उनके अंदर कुछ कंडीशंस डालनी है वगैरह। फिर एक व्यू है, तो व्यू में आपको Data कैसे देखना है, ऐसे है। तो हम फिलहाल होम पर आ गए। होम पे आने के बाद देखिए यहाँ पर आता है A to Z, Z to A, ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर्स में अगर आप इसको चेंज करना चाहते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे जेड टू ए पे क्लिक कर दिया, तो देखिए यहाँ पर लोड हो रहा है, ये टाइम लेगा। ठीक है, आप देखिए यहाँ पर ten lakh forty eight thousand five seventy five यहाँ पर पूरा का पूरा डिसेंडिंग ऑर्डर्स में आ गया। तो डिपेंड आपके सिस्टम की स्पीड से आप इस Data को यहीं पर देख सकते हो। इतना याद रखना कि अभी तक ये जो फाइल है ना आपके excel में नहीं आई है, क्योंकि अभी ये कहाँ पर है, power query editor के पास है। इस समय आप एडिट कर रहे हो इसके अंदर कुछ चीजें। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या क्या हम एडिट कर सकते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले जैसे कि मैं ये डेट है ना, इसे डेट को सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पे इसका ट्रांसफॉर्म के अंदर जो Data है, ठीक है, इस Data को मुझे डेट फॉर्मेट में सेलेक्ट कर देना है। मैं चाहता हूं कि ये जो Data, रॉ Data जो आ रहा है, इसकी जो प्रॉपर्टी है वो डेट में आ जाए, तो मुझे डेट पर क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर देखोगे कि पूरा का पूरा ये जो Data है ये डेट फॉर्मेट में कन्वर्ट हो रहा है। उसके साथ साथ देखिए इसकी query भी रेडी हो रही है। तो ये query वगैरह पे ध्यान मत दीजिए, क्योंकि पहली बार आप अगर आप सीख रहे हो और एक साथ में सारा लोडेड चीजें पढ़ा दूंगा तो तकलीफ आ जाएगी। तो यहाँ पे बहुत आराम से सीखना है। तो पहले ऊपर सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद मैं कहाँ पर गया, होम टैब। होम टैब के अंदर कहाँ पे डेट, तो मैंने सबसे पहले क्या किया, इसकी प्रॉपर्टी डेट कर दी। देखिए डेट प्रॉपर्टी में अब हो चुका है, पहले नहीं था। क्योंकि जब आप किसी भी डेटाबेस से, अदर सोर्स से, टेक्स्ट फाइल से या इंटरनेट से, वेब से Data लेते हो, तो आप कोई गारंटी नहीं दे सकते कि उसका फॉर्मेट परफेक्ट ही आएगा। तो सबसे पहले आपको फॉर्मेट, उसका जो Data का टाइप होता है ना, वो चेंज करना जरूरी होता है। तो मैंने इसको अब ये परफेक्ट Data Type दे दिया कि डेट फॉर्मेट में डाल दिया मैंने। तो कहाँ से चेंज किया मैंने, यहाँ पर मैं गया और मैंने डेट दे दिया। अच्छा सपोज अगर यहाँ पे डेट के साथ टाइम होता तो मुझे क्या लेना पड़ता? अगर डेट के साथ टाइम होता तो आपको यहाँ पे डेट एंड टाइम वाला जो ऑप्शन है पहला वाला, यहाँ पर देखिए डेट एंड टाइम, ये आपको क्लिक करना पड़ता। तो सर अगर मैं अभी सिर्फ डेट है और डेट एंड टाइम पे क्लिक करूं तो क्या होगा? आप रिप्लेस कीजिए करंट को पहले, आपको देखिए चेंजेस समझ में आएंगे। तो जितना प्रोसेसिंग टाइम लगता है ना, ये पूरे दस लाख रिकॉर्ड को कर रहा है, समझ लीजिए। यहाँ पर हाई स्पीड है, आपके पीसी के अंदर थोड़ा सा हैंग हो सकता है क्योंकि बड़ा data है। तो यहाँ पर आप देखिए टाइम भी डाल दिया। अब इसने बाय डिफॉल्ट कोई भी टाइम ले लिया क्योंकि जो एक्चुअल data था उसमें टाइम नहीं था और मैंने सिर्फ आपको चेंज करने के लिए दिखाया, तो यहाँ पे कोई भी टाइम ले लिया उसने। लेकिन जब आपका एक्चुअल data के अंदर डेट और टाइम दोनों होगा तभी आप डेट एंड टाइम लेना। अगर डेट एंड टाइम नहीं है, सिर्फ डेट है तो सिर्फ डेट, सिर्फ टाइम है तो टाइम, ठीक है। तो फिलहाल हमारा सिर्फ डेट है तो हम सिर्फ डेट लेंगे यहाँ पर और इसको रिप्लेस करते हैं। तो देखिए पूरा चेंजेस यहाँ पर ये हो जाता है। फिर हमारी कंपनी बोलती है कि ये जो अमाउंट आया हुआ है ना, ये क्या है, ये रुपीज में है कि डॉलर्स में है? तो हम बोलते हैं चलो डॉलर्स में है। तो आप यहाँ पर देखो इसकी भी Data Type को आप चेंज कर दो। तो Data Type को चेंज करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो देखो यहाँ पे आता है करेंसी, ठीक है। तो आप यहाँ पे करेंसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आपने करेंसी पे क्लिक कर दिया तो अब ये करेंसी मतलब एक तरीके से ये हो गया आपका करेंसी के फॉर्मेट में आ चुका है। मतलब अब ये नंबर्स नहीं रह चुका है, अब ये करेंसी के फॉर्मेट में आ चुका है। देखिए आपके सामने इस तरीके से करेंसी के फॉर्मेट में आ जाए। अब जैसे यहाँ पर मैं देखिए क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं। देखिए करेंसी का ऑप्शन भी यहाँ पर मुझे मिल रहा है। तो एक तरीके से डॉलर्स के तरीके से, तो मतलब इसको करेंसी के फॉर्मेट में मैंने चेंज कर दिया। ये दो तीन चीजें आपने चेंज की हैं और, और कुछ चेंज करना है। अब चलो एक चीज और कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये सीरियल नंबर है ना, तो एम्प्लॉय आईडी का कोई Column है नहीं। मान लीजिए कोई data आता है उसके अंदर मुझे एक और एक्स्ट्रा Column लेना होता है तो मैं कैसे लूंगा? तो आप देखिए जब यहाँ पर ऐड Column पे आप जाते हो तो यहाँ पे लिखा है Column, तो एक ऐड करना है हमको, ठीक है। तो ऐसे आप क्लिक कर दो। जैसे मैंने क्लिक कर दिया तो यहाँ पे एक Column ऐड हो चुका है, ये देखिए, ठीक है। तो ये Column यहाँ पर ऐड हो चुका है। अब जैसे ही Column ऐड हो गया है तो इसका नाम क्या रखना है, तो अब मैंने इस पर डबल क्लिक किया डायरेक्टली। डबल क्लिक करके मैं यहाँ पर लिखता हूँ E M P I D, तो इसका नाम रहेगा एम्प्लॉय आईडी, ठीक है। अब एम्प्लॉय आईडी तो देना होगा, तो ई एम पी I D अंदर क्या डालोगे, ई एम पी, ठीक है। मैंने एम्प्लॉय डाल दिया और एम्प्लॉय डाल के मैं कुछ भी नहीं लिख रहा हूँ, मैं एंटर कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आपने एक एक्स्ट्रा Column ऐड कर दिया है एम्प्लॉय आईडी के नाम से, ठीक है। तो इस तरीके से कोई भी चीज आप इसके अंदर ऐड या इसके अंदर आप निकाल सकते हो। जैसे एम्प्लॉय आईडी, अब मैं एम्प्लॉय आईडी वन दे देता हूँ इसको और एंटर कर देता हूँ। तो जैसे मैंने वन दिया और एंटर किया तो ये टू थ्री फोर ये सारे के सारे मतलब पूरे के पूरे दस लाख एम्प्लॉय आईडी ऑटोमेटिक दे दिया। अगर ये पहला है तो उसके बाद और दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, इस तरीके से। तो जैसा आप देख रहे हो तो आपका जैसा सीरियल नंबर था वैसे ही मैंने एक अलग से एक्स्ट्रा Column भी ऐड कर लिया। तो जो डेटाबेस आपने इंपोर्ट किया उसके अंदर कोई एक्स्ट्रा Column, कुछ चीजें रोज, कोई चीजें डिलीट करनी है, रिमूव करनी है, ऐसी बहुत सारे फीचर्स होते हैं। अब सारा का सारा पहले वीडियो में तो नहीं बता दूंगा, पहले वीडियो के अंदर नॉर्मल सी चीजें हैं जो आपको करनी है। अब मैंने जैसे यहाँ पे ओके किया, थोड़ा चेंज होने का टाइम दे दीजिए उसे, power query है। अब आप देखो एम्प्लॉय आईडी ऑलरेडी एडेड हो चुका है। अब एम्प्लॉय आईडी होना चाहिए फर्स्ट नंबर पे, लेकिन मैंने यहाँ पर ऐड किया जस्ट फॉर द एग्जांपल। अब सारा काम मेरा हो चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर देखिए कि आपने जितने भी स्टेप्स अप्लाई किए हैं ये सारे स्टेप्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं और इसके बारे में डिटेल बताऊंगा, लेकिन फिलहाल के लिए सारा जैसा हो चुका है वो हो चुका है। और होने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, होम में जाइए, यहाँ पर आता है आपको एग्जिट एंड लोड, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लोज कर दीजिए एक तरीके से, एंड लोड कर दीजिए Data को, या क्लोज एंड। तो इस तरीके से आपको कौन सा यहाँ पर ऑप्शन ले, Data लेना है। देखिए दूसरा जो होता है ये लोड अलग तरीके से, आप पहले वाला क्लोज एंड लोड वाला ऑप्शन ले लीजिए कि बंद करो भाई power query को और जो Data मैंने चेंजेस किया है एज इट इज आप उसे लोड करो। तो मैंने पहला वाला ऑप्शन लेके ओके कर दिया। जैसे मैंने ओके किया, वेट कीजिए, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग रहा है। या देखिए ये Data चेंज हो रहा है पूरे टेन लाख में, अभी इतनी एमबी तक Data चेंज हुआ है, अभी अभी भी काम इस पे चालू है। मैंने हमेशा बोला है आप power query सीख रहे हो, बड़े डेटाबेस को सीख रहे हो तो टाइम लगेगा इसके अंदर, क्योंकि हैवी हैवी Data एडवांस और एक्सपर्ट लेवल की चीजें सीख रहे हो तो टाइम जाएगा यहाँ पे। तो देखिए पूरे के पूरे Data को एज पर योर सिस्टम ये पूरा का पूरा चेंज कर रहा है। चेंज करने के बाद यहाँ पर उस Data को लेकर आएगा। देखिए यहाँ पर लिख कर भी आ रहा है गेट एक्सटर्नल Data, तो आ रहा है Data आ रहा है, थोड़ा सा सब्र कीजिए, इंतजार कीजिए। तो यहाँ पे आपने देखा सबसे पहले कि जो Data का साइज है वो 40 से 80 एमबी, मतलब उसकी साइज भी बढ़ गई और प्लस वो सारे चेंजेस को अप्लाई कर रहा है इस समय पूरे के पूरे 10 लाख रोज के ऊपर। तो यहाँ पर पूरा का पूरा अप्लाई हो चुका है। अब वो उसको लोड करके आपको दिखाएगा। यस, आपके सामने आ चुका है पूरा Data. तो आप सामने देख सकते हो कि आपके सामने जो Column वन था, फिर आपने यहाँ पे जो डेट था ये परफेक्टली देखिए डेट फॉर्मेट में आ चुका है। कैटेगरी में हमने कुछ चेंज नहीं किया, रीजन में अमाउंट जो था यहाँ पर हमने इसको एक तरीके से जो चेंजेस किया था कि भाई ये नॉर्मल होगा, और एक एक्स्ट्रा Column हमने एम्प्लॉय आईडी का यहाँ पर ऐड कर दिया। अब यहाँ पर अब बाकी की चीजें थोड़ी बहुत चेंज करनी यहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसे कि आपने ऊपर सेलेक्ट कर दिया, सेलेक्ट करने के बाद अब आपको ये करेंसी को डॉलर्स में या जो भी करना है तो आप देखिए excel के अंदर आपके नंबर्स ग्रुप में ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप देखो इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट का जो आपको डॉलर साइन है उस पर आप क्लिक कर दीजिए तो ये पूरा डॉलर्स में आ जाएगा। अगर आपको डॉलर्स में नहीं करना, आपको रुपीस में करना, तो यहाँ पर क्लिक करके आप इसे रुपीस में भी कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं इसको डॉलर्स में डाल दूंगा। तो इस तरीके से पूरा Data लोड हो चुका है। जरा देखते हैं Data है कितना। तो कंट्रोल डाउन एरो की मैं जब प्रेस करता हूँ, कंट्रोल डाउन एरो की जब मैं प्रेस करता हूं तो मैं सीधा आ जाता हूं ten lakh forty eight thousand five seventy six, एकदम लास्ट वाले पे, मतलब excel के लिमिट खत्म हो गई उतना ही Data है, और ये परफेक्टली उतने ही एम्प्लॉय आईडी और उस तरीके से डॉलर्स में उतने ही साइन को कर चुका है। तो कंट्रोल अप एरो की करके आप ऊपर चले तो आपने एक हैवी Data एक बड़े Data को power query के थ्रू यहाँ पे इंपोर्ट करके उसमें कुछ बेसिक चेंजेस करने थे, वो आपने किया है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। और इतना ही नहीं, अभी तो हमने सिर्फ शुरुआत किया, आगे आगे देखिए एक ऐसी बहुत सारी चीजें एकदम मक्खन मलाई बना के एकदम ईजी बना के आप लोगों के लेके आएंगे, तो चुटकी बजाते ये सारी पावर क्वेरीज आप कर लोगे। ठीक है, चलिए थैंक यू।